नमस्कार, आप देख रहे हैं NewsChakra. मैं Abhisar Sharma और आज मैं आपके सामने एक नहीं दो मुद्दे लेकर आया हूं। वो नहीं चाहते कि तू खबर की तह तक पहुंच, क्योंकि खबरों की इन्हीं गहराइयों में छिपा है राजनीति का असली खेल। NewsChakra, खबर की गहराइयों को टटोलता। मुद्दा नंबर एक, Rahul Gandhi की बढ़ती लोकप्रियता किस तरह से प्रधानमंत्री Narendra Modi और अमित शाह के लिए सिरदर्द का सबब बन रही है। और मुद्दा नंबर दो, एक और जज भाजपा में हुआ शामिल, जिससे एक बड़ा प्रश्न खड़ा हो रहा है। अगर जज इस तरह से राजनीतिक दलों में शामिल होंगे तो क्या उनके फैसलों पर सवाल उठाए जाएंगे? इसकी चर्चा होगी, क्योंकि यह निहायत ही संवेदनशील मुद्दा है दोस्तों, उसकी हम चर्चा करेंगे। मगर सबसे पहले चर्चा Rahul Gandhi की बढ़ती लोकप्रियता की। दोस्तों, मैं आपको बतलाना चाहता हूं, रविवार को दो चीजें हुई। पहली चीज जिस पर आपको गौर करना पड़ेगा, पत्रकार अजेंद्र उर्मिला त्रिपाठी ने अपनी तरफ से एक आंकड़ा पेश किया है जो आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं। यह आंकड़ा यह बता रहा है कि चाहे गूगल हो चाहे यूट्यूब हो, Rahul Gandhi की लोकप्रियता प्रधानमंत्री Narendra Modi के मुकाबले बहुत ज्यादा है। यानी कि गूगल में और यूट्यूब में लोग Rahul Gandhi को ज्यादा सर्च कर रहे हैं बनिस्बत प्रधानमंत्री Narendra Modi. इसका अर्थ क्या हुआ दोस्तों? टेलीविजन में जो टीआरपी होती है उसमें धांधली की जा सकती है, मगर Google-YouTube सामने दिखाई देता है। यूट्यूब में आपको कितने लोगों ने देखा वो सामने दिखाई देता है। इसमें यह पता चल रहा है कि Rahul Gandhi की लोकप्रियता प्रधानमंत्री Narendra Modi के मुकाबले में बहुत ज्यादा है। मगर रविवार को एक और चीज हुई है दोस्तों। क्या आप जानते हैं कि प्रधानमंत्री के Twitter पर 100 मिलियन फॉलोअर्स हो गए हैं और प्रधानमंत्री ने अपने समर्थकों को इसका धन्यवाद दिया। काश प्रधानमंत्री अब, जबकि आपके 100 मिलियन फॉलोअर्स हो गए, यानी 10 करोड़ फॉलोअर्स हो गए हैं, मैं उम्मीद करता हूं कि बलात्कार की धमकी देने वाले, गाली गलौज करने वाले ट्रोल्स को आप अनफॉलो कर देंगे, जिसकी मांग मैं पिछले 8-9 सालों से कर रहा हूं। तो दो खबरें थी, एक तरफ प्रधानमंत्री जिनके 100 मिलियन फॉलोअर्स Twitter यानी एक्स पर हो गए हैं, मगर दूसरी तरफ गूगल और यूट्यूब पर लगातार बढ़ती Rahul Gandhi की लोकप्रियता। और मैं आपको बतलाना चाहूंगा दोस्तों, उत्तर प्रदेश में जब लोकसभा के चुनाव हुए थे जिसमें गठबंधन को, इंडिया गठबंधन को 43 सीटें मिली थी, चुनावों के ठीक बाद उत्तर प्रदेश में एक पोल किया था सीएसडीएस ने, और उसमें कुछ चौंकाने वाली बातें सामने आई थी। चौंकाने वाली बात क्या थी दोस्तों, कि उत्तर प्रदेश के अंदर प्रधानमंत्री पद के लिए Rahul Gandhi प्रधानमंत्री से ऊपर हैं। यह अपने आप में बहुत ही शॉकिंग बात है, क्योंकि माना जा रहा था कि उत्तर प्रदेश में प्रधानमंत्री Narendra Modi का कोई जवाब नहीं है, मगर अब उत्तर प्रदेश से पता चल रहा है कि प्रधानमंत्री के मुकाबले Rahul Gandhi की लोकप्रियता ज़्यादा है और यह कोई और नहीं बल्कि सीएसडीएस कह रहा था। क्या यह प्रधानमंत्री Narendra Modi के लिए खतरे की घंटी है? आखिर इस खबर की वजह से टेंशन में क्यों आ गए हैं प्रधानमंत्री Narendra Modi और अमित शाह? मैं आपको कुछ और चीज़ें दिखाना चाहता हूँ दोस्तों। प्रधानमंत्री Narendra Modi मणिपुर पहुँचे। नहीं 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 नहीं। मणिपुर नहीं, मणिपुर। मणिपुर यानी M O N E Y P U R और जब मैं मणिपुर कह रहा हूँ तो मैं क्यों कह रहा हूँ? प्रधानमंत्री पहुँचे मुकेश अंबानी के बेटे अनंत अंबानी की शादी में। जी हाँ, मणिपुर तो नहीं जा सके, जहाँ हर गुजरते दिन के साथ हालात बद से बदतर हो गए हैं, मगर वहाँ दिखे जहाँ पैसे का खेला दिखा जा रहा था, पैसे का अधनंगा नाच दिखाई दे रहा था। प्रधानमंत्री वहाँ पहुँचे और प्रधानमंत्री के पहुँचने पर लोग ढेरों सवाल उठा रहे हैं। वो सवाल क्या कुछ देर बाद, मगर उससे पहले मैं आपको बतलाना चाहूँगा कि प्रधानमंत्री पहुँचे थे अनंत अंबानी की शादी में, मगर दूसरी तरफ़ Rahul Gandhi, जैसा कि आप तेरह सेकंड के इस वीडियो में देख रहे हैं, दिल्ली में एक रेस्टोरेंट में पिज्जा खा रहे थे या खाना खा रहे थे। आम जनता के बीच अपनी चिर परिचित टी शर्ट में यह व्यक्ति जो है वो डिनर कर रहा था आम लोगों के बीच में। और Rahul Gandhi ऐसा लगातार कर रहे हैं दोस्तों। वो अक्सर आम लोगों के बीच में दिखाई दे रहे हैं, आम लोगों के मुद्दे उठाते हैं, आम लोगों के सवालों का सामना करते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं, मगर प्रधानमंत्री ऐसा नहीं करते हैं। मैं आपको बतलाना चाहता हूँ दोस्तों, प्रधानमंत्री जो अनंत अंबानी की शादी में पहुँचे हैं, इसकी आलोचना क्यों की जा रही है? मैं क्यों इसे दोहरे मापदंड बताता हूँ? मैं आपके सामने एक वीडियो क्लिप पेश करना चाहता हूँ जो कांग्रेस का प्रचार तंत्र भी पेश कर रहा है। कायदे से पॉलिटिकल प्रोपेगेंडा को जगह मैं यहाँ नहीं देता हूँ, मगर यह एक हकीकत है। यहाँ आपको दो तस्वीरें दिखाई देंगी। एक वीडियो में आप प्रधानमंत्री को देखेंगे मुकेश अंबानी को गाली देते हुए, यानी यह कहते हुए कि मुकेश अंबानी ने टेंपो भर भर के Rahul Gandhi को पैसा दिया, और दूसरी तरफ़ उन्हीं के बेटे की शादी में जाकर शिरकत करने लगे। देखिए,
जरा ये शाहजादे घोषित करें कि चुनाव में ये अंबानी अडानी से कितना माल उठाया है, काले धन के कितने बोरे भर करके रुपये मारे हैं, क्या टेंपो भर करके नोटे
तो बताइए दोस्तों, ये दोहरे मापदंड नहीं है तो क्या है? लोग यही सवाल उठा रहे हैं। इसी तरह की घटनाओं की वजह से Rahul Gandhi की लोकप्रियता प्रधानमंत्री से बढ़ती जा रही है और बात यहाँ नहीं रुकती। आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद जो कि शंकराचार्य हैं, उनसे प्रधानमंत्री आशीर्वाद ले रहे हैं उनके पाँव पड़ के। याद कीजिएगा दोस्तों, इन्हीं स्वामी जी को भाजपा के प्रचार तंत्र ने हिंदू विरोधी बताया था। क्यों? क्योंकि स्वामी जी ने कहा था कि भाई इस वक्त जो राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, यानी जनवरी में हुई थी, ये शास्त्रों के हिसाब से नहीं है, ये धर्म के खिलाफ है। और आपको याद होगा, जैसे ही स्वामी जी ने बयान दिया था, उनके खिलाफ पूरा भाजपा का प्रचार तंत्र पड़ गया था। आज प्रधानमंत्री उन्हीं शंकराचार्य के पाँव पड़ रहे हैं, तो अंध भक्तों से मेरा सवाल, क्या कहिएगा? इसी दोहरे मापदंड को लेकर प्रधानमंत्री Narendra Modi से कई लोगों का मोह भंग होता जा रहा है। दोस्तों, मैं जानता हूँ आप लोगों के जहन में कई सवाल होंगे कि Rahul Gandhi गूगल और यूट्यूब पर पॉपुलर हो सकते हैं, मगर देश भर में लोगों में प्रधानमंत्री जो हैं वो लोकप्रिय हैं। बात सही है आप, मगर आपको यह भी समझना पड़ेगा कि Rahul Gandhi के खिलाफ पूरा एक प्रचार तंत्र काम करता है। Rahul Gandhi मणिपुर जाते हैं तो पूरा मीडिया इस तरह का कचरा चलाता है कि Rahul Gandhi राजनीति कर रहे हैं, Rahul Gandhi घटिया राजनीति कर रहे हैं। देखिए आज तक ने किस तरह का जहर उनके खिलाफ चलाया था। कहने का अर्थ, Rahul Gandhi नेता विपक्ष हैं, मगर मीडिया उन्हें नेता विपक्ष मानने को तैयार नहीं है। वो जो भी काम करते हैं उन्हें खलनायक के तौर पर पेश किया जाता है, उन्हें पप्पू के तौर पर पेश किया जाता है। यह चुनौती है Rahul Gandhi के सामने। और प्रधानमंत्री जो भी करते हैं उसे मास्टर स्ट्रोक बताया जाता है। यह चुनौती है Rahul Gandhi के सामने। याद कीजिएगा दोस्तों, लोकसभा चुनावों में किस तरह से प्रधानमंत्री Narendra Modi ने Rahul Gandhi को बदनाम किया था, उनके घोषणा पत्र को बदनाम किया था, यह कहकर कि इस घोषणा पत्र में आपका मंगलसूत्र मुसलमानों को दे दिया जाएगा, दो भैंसों में से एक मुसलमानों को दे दिया जाएगा। सरासर झूठ। प्रधानमंत्री को किसी ने कटघरे में खड़ा नहीं किया, किसी चुनाव आयोग ने उन पर कोई एक्शन नहीं लिया। प्रधानमंत्री Narendra Modi सदन के अंदर खड़े होकर जो मर्जी बोलते हैं, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला उन्हें देखते रहते हैं मुस्कुराते हुए, मगर जब Rahul Gandhi बोलते हैं तो उनसे कैमरा हट जाता है, उनके माइक को ऑफ कर दिया जाता है। Rahul Gandhi के सामने यह बड़ी चुनौती है दोस्तों। उनके खिलाफ प्रचार तंत्र काम कर रहा है, उनके खिलाफ मीडिया काम करता है, उनके खिलाफ सुपारी लेकर उन पर निशाना साधा जाता है। और बावजूद इसके अगर लोग गूगल में Rahul Gandhi को ज्यादा सर्च कर रहे हैं, लोग यूट्यूब पर Rahul Gandhi को ज्यादा देख रहे हैं, तो यह अपने आप में बहुत कुछ कहता है, क्योंकि यूट्यूब गूगल पर मोदी सरकार का बस नहीं चलता है।
मगर गोदी मीडिया पर पूरी तरह से भाजपा का कब्जा है। हालाँकि हर गुजरते दिन के साथ गोदी मीडिया की विश्वसनीयता जो है वो खत्म होती जा रही है। भाजपा ये बात बखूबी जानती है। Rahul Gandhi मुद्दे उठा रहे हैं। जब नीट के अभ्यर्थी प्रदर्शन कर रहे थे तो राहुल उनसे मिलते हैं। हाथरस में एक बड़ा हादसा हो जाता है, राहुल उनसे मिलते हैं। Rahul Gandhi मणिपुर जाते हैं, Rahul Gandhi गुजरात जाते हैं, जहाँ उनके खिलाफ इतना जहरीला प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा था। वो जेल जाकर उन कांग्रेस के कार्यकर्ताओं से मिलते हैं जिन्हें बंद कर दिया गया था, जबकि आप जानते हैं गुजरात के अंदर हिंसा भाजपा के कार्यकर्ता कर रहे हैं। Rahul Gandhi मुद्दों से पीछे नहीं हट रहे हैं। संसद के अंदर जब माइनॉरिटीज पर हमला होता है, Rahul Gandhi उसे भी उठाते हैं। यानी कि नेता विपक्ष होते हुए राहुल सवालों से नहीं बचते हैं। हां, मैं जानता हूँ कुछ सवालों से राहुल भी बचते हैं और उसका जिक्र मैंने अपने प्लेटफॉर्म पर किया है, मगर बड़ा सवाल आपसे, जो मीडिया ये कहता है कि Rahul Gandhi इस पर क्यों नहीं बोलते, उस पर क्यों नहीं बोलते, क्या उन्होंने आज तक ये सवाल किया है कि 10 सालों में, 11वें साल में हम प्रवेश कर रहे हैं, प्रधानमंत्री ने एक भी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं किया? प्रधानमंत्री इंटरव्यू देते हैं तो अपने पालतू मीडिया को देते हैं, और अगर इंटरव्यू किया भी जाता है तो उनसे क्रॉस क्वेश्चनिंग नहीं होती है, पलट कर सवाल नहीं होता है। तो यह सवाल तो किया ही जाएगा ना। इस सब के बावजूद, Rahul Gandhi के खिलाफ इस दुष्प्रचार के बावजूद गूगल और यूट्यूब की यह खबर आ रही है, यह खबर आ रही है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi के मुकाबले Rahul Gandhi की लोकप्रियता कहीं ज्यादा है। मगर आने वाले 2-3 साल निर्णायक होने वाले हैं, क्योंकि आने वाले 2-3 सालों में राज्यों में चुनाव होंगे। अगले 3 महीनों में महाराष्ट्र, झारखंड, हरियाणा, इसके नतीजे आ जाएँगे। और अगर यहाँ पर भाजपा का सूपड़ा साफ हो गया तो आपको अंदाजा नहीं है दोस्तों Rahul Gandhi की किस तरह की आंधी आने वाली है। और बात वहाँ नहीं रुकने वाली है। फिर होगा बिहार में चुनाव, उसके बाद उत्तर प्रदेश में चुनाव, और उत्तर प्रदेश में कांग्रेस की ताकत लगातार बढ़ रही है। और अगर इन सभी राज्यों में भाजपा को इंडिया गठबंधन पटखनी देता है तो यकीनन Rahul Gandhi इंडिया गठबंधन के चेहरे के तौर पर सामने उभर कर आएँगे। मगर क्या इसका मतलब यह है कि Rahul Gandhi के लिए सिर्फ जीत ही जीत है? नहीं, Rahul Gandhi का मुकाबला एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ है जो हर कीमत पर जीतना जानती है और जीतना चाहती है, और वो है भाजपा। जी हाँ, भाजपा जीत के लिए, Rahul Gandhi को गिराने के लिए हर कीमत चुकाने को तैयार है, सब कुछ करने को तैयार है।
इसीलिए Rahul Gandhi के लिए बहुत ज़रूरी है कि इन चुनावों में वो अपने सहयोगी दलों के साथ मंत्रणा करें। मुझे पता चल रहा है कि उत्तर प्रदेश में जो उपचुनाव होने वाले हैं, कांग्रेस अपनी तरफ़ से कई अनरीजनेबल डिमांड्स कर रही है। कांग्रेस को लगता है कि छह सीटें जीत ली हैं, छह लोकसभा सीटें जीत ली हैं, लिहाजा ज़्यादा से ज़्यादा सीटों की मांग करें। यही नहीं 2027 में जो विधानसभा चुनाव होने वाले हैं उत्तर प्रदेश में, मेरे सूत्र बताते हैं कि कांग्रेस ने 100 से ज़्यादा सीटों की मांग की है अखिलेश यादव से। मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा दोस्तों, पिछले विधानसभा चुनावों में कांग्रेस को एक बहुत बड़ा शून्य मिला, बहुत बड़ा शून्य। अगर कांग्रेस अपनी तरफ़ से सौ सीटें की मांग कर रही है तो कांग्रेस को अखिलेश यादव को यह प्रमाणित करना पड़ेगा कि क्यों, सिर्फ़ अहंकार के चलते नहीं, सिर्फ़ इसलिए नहीं कि भाई Rahul Gandhi की लोकप्रियता बढ़ रही है, नहीं, उसे प्रमाणित करना पड़ेगा कि वो सौ सीटों के लायक है। क्योंकि जो क्षेत्रीय दल हैं, चाहे वो तेजस्वी हो, चाहे वो अखिलेश यादव हो, चाहे वो उद्धव ठाकरे हो, वो अपने स्तर पर जो राजनीति कर रहे हैं उसका ज़मीन पर असर दिखाई दे रहा है। इसीलिए Rahul Gandhi, यह कहा जाए कांग्रेस को थोड़ा झुकना पड़ेगा, अहंकार को खत्म करना पड़ेगा। और बहुत ज़रूरी हो जाता है कि Rahul Gandhi सहयोगी दलों के साथ, क्षेत्रीय दलों के साथ मंत्रणाएँ करें। उन्हें पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी से भी संवाद करना चाहिए, वरना हर गुजरते दिन के साथ पश्चिम बंगाल में कांग्रेस का खात्मा हो रहा है। बहुत ज़रूरी हो जाता है कि वो संवाद करें, बहुत ज़रूरी हो जाता है कि वो पार्टी के अंदर संवाद करें अगर वो चाहते हैं कि ये लोकप्रियता और आगे बढ़े। बहुत ज़रूरी हो जाता है कि वो छत्तीसगढ़ के अंदर, मध्य प्रदेश के अंदर जो संकट है उसे संबोधित करें। मध्य प्रदेश के अंदर दिग्विजय और कमलनाथ जैसे लोगों को बाहर का रास्ता दिखलाएँ, नए खून को जगा दें। बहुत ज़रूरी हो जाता है कि मध्य प्रदेश के अंदर जो गैंग वॉर चल रहा है इस वक्त कांग्रेस के अंदर, उसे संबोधित किया जाए। अगर राहुल ये सब करेंगे तभी वो अपनी लोकप्रियता के साथ और कांग्रेस के साथ इंसाफ कर पाएँगे, वरना प्रधानमंत्री Narendra Modi और अमित शाह का जो राजनीतिक दिमाग है, वो जिस तरह की खुराफात करना जानता है, Rahul Gandhi वहाँ पहुँच भी नहीं सकते हैं। इसीलिए उन्हें बहुत सोच समझकर काम करना पड़ेगा। न्यूज़ चक्र में अब हम जो दूसरा मुद्दा आपको बताने वाला है दोस्तों, वो बहुत ही संवेदनशील और बहुत ज़रूरी है। खबर क्या है मैं आपको बताता हूँ दोस्तों। मध्य प्रदेश के पूर्व जज जस्टिस रोहित आर्या भाजपा में शामिल हो गए। याद कीजिएगा, पश्चिम बंगाल में जस्टिस अभिजीत गांगुली भी बगैर वक्त बर्बाद किए भाजपा में शामिल हो जाते हैं, चुनाव लड़ते हैं और जीत जाते हैं। बीच में कोई कूलिंग ऑफ़ पीरियड नहीं था। यह कहा जाता है कि कुछ एकाध जजेस को ही सारे राजनीतिक तौर पर संवेदनशील केसेस मिलते हैं।
कहने का क्या अर्थ है दोस्तों? कहने का अर्थ यह है कि जजेस की निष्पक्षता पर अब जानकार सवाल उठाने लगे हैं। यह सवाल उठना बहुत लाजमी है दोस्तों और बहुत जरूरी हो जाता है। हम इससे मुंह नहीं मोड़ सकते। हमारे जजेस, खासतौर से मैं उम्मीद करता हूं कि chief justice of India D Y Chandrachud जाने से पहले इन मुद्दों को संबोधित करेंगे, क्योंकि न्यायिक प्रक्रिया निष्पक्ष होनी चाहिए, पक्षपात से ऊपर होना चाहिए, किसी दल के लिए नहीं दिखाई देना चाहिए। आखिर क्या वजह है कि जब भी कोई केस आता है तो भाजपा या भाजपा प्रायोजित पत्रकार, उनके लिए मामला अलग हो जाता है और विपक्ष के लिए मामला अलग हो जाता है? यह सवाल तो पूछा जाएगा ना, जवाब मांगा जाएगा ना। NewsChakra में बस इतना ही। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।